सो हेलो दोस्तों, reasoning के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। और पहला सवाल है कि रूस है, मास्को है, सर्बिया है और क्वेश्चन मार्क की जगह पे बताना है कि क्या होगा। तो ये जो मास्को है ना दोस्तों, ये रूस की राजधानी है, ठीक है। तो बताना है कि सर्बिया की राजधानी क्या होगा। यहाँ पे बहुत लोगों को पता भी होगा कि यहाँ पे प्राग किसकी राजधानी है। प्राग थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिए, ये है चेक गणराज्य की राजधानी, ठीक है, चेक गणराज्य। एथेंस यूनान की राजधानी है, ये स्विट्जरलैंड की। उसी तरह से जो सर्बिया है ना, इसकी राजधानी बेलग्रेड है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि चार है, पाँच है, बारह है, उनतालीस है, क्वेश्चन मार्क है। यहाँ पे आपको बताना है, यहाँ पे एक बढ़ गया है, यहाँ पे सात बढ़ गया, ऐसे कर करके बढ़ रहा है, लेकिन यहाँ पे कुछ लॉजिक अलग लगाया गया है, ठीक है, क्योंकि बारह के बाद यहाँ पे तो हमने एक बढ़ा दिया, यहाँ पे सात बढ़ा दिया, और बारह बारह छत्तीस, बारह तीन पंद्रह, है ना। बारह में कितना जोड़िएगा तो उनतालीस आएगा, सात और दो सत्ताईस, दस सैंतीस, दो उनतालीस, यानी कि इसमें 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 कोई सीक्वेंस हमको दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। एक हो गया, सात हो गया, सत्ताईस हो गया, कुछ लॉजिक यहाँ पे दिख नहीं रहा है। तो हम कुछ अलग ट्राई करेंगे। हम क्या करेंगे कि यहाँ पे कर दिए हैं गुणे वन करके प्लस वन, तो ये पाँच हो गया, हो गया ना। इसमें क्या किए, गुणे टू करके प्लस टू कर दिए, ये हो गया पाँच दूना दस, दो बारह। इसमें क्या किए, गुणे तीन करके प्लस तीन कर दिए, तो बढ़ती है छत्तीस तीन उनतालीस। यहाँ पे गुणे चार करके प्लस चार कर देंगे, कितना आ जाएगा, नौ चौका छत्तीस का छः और चार तीन बारह तेरह चौदह पंद्रह, एक सौ छप्पन चार एक सौ साठ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। अगला सवाल यहाँ पे, और यहाँ पे अगला सवाल है कि इनमें से कौन विषम है। विषम मतलब जो बिल्कुल अलग हो, ठीक है। तो दूध है, दही है, मक्खन है और पनीर है, इसमें से अलग कौन है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ऑप्शन ए इसलिए होगा कि जितने भी ये सब बनते हैं ना, दही, मक्खन, पनीर, सारे के सारे दूध से ही बनते हैं, इसलिए आप बोल सकते हैं कि दूध से परिष्कृत होकर के ये सारे बनते हैं, इसलिए दूध इसमें विषम हो गया। दूध ही मेन सोर्स है बनने का। तो यहाँ पे देखिए इनमें से कौन विषम है, अब इसमें बताना है टी है, जेड है, क्यू है, एच है। मैं बार बार बोलता हूँ, कम से कम ए से लेकर के जेड तक आप ये याद कर लीजिए कि टी कितने नंबर पे आता है, क्यू कितने नंबर पे आता है, आर कितने नंबर पे आता है, ऐसे तो ये आसान हो जाता है। टी जैसे बीस नंबर पे आता है, ठीक है, जेड छब्बीस नंबर पे आता है, क्यू कितने नंबर पे आता है, वो पंद्रह, क्यू ऐसे कर करके भी याद कीजिएगा ना, ओ पी क्यू पंद्रह सोलह सत्रह, तो ये हो जाएगा क्यू सत्रह नंबर पे, एच एट। यहाँ पे क्या आपको लग रहा है, एक है बीस, एक है छब्बीस, एक है सत्रह, एक है आठ, इसमें से कौन अलग है दोस्तों? इसमें से सत्रह अलग है, क्योंकि ये सारे के सारे सम संख्या है, ठीक है। बीस हो गया, छब्बीस हो गया, आठ हो गया, ये टोटल सम संख्या है। ये जो कि सत्रह नहीं है, सत्रह कौन सा है, क्यू है, तो यहाँ पे क्यू सबसे अलग हो गया, ठीक।
अगला सवाल है कि अनाज है, गोदाम है, घड़ी है, इसमें से डिफरेंट कौन आपको लग रहा है? तो डिफरेंट नहीं, सॉरी सर, यहाँ पे रिलेशन बताना आपको, अनाज और गोदाम के बीच में क्या रिलेशन बना है, तो घड़ी और किनके बीच में वो रिलेशन बनेगा। तो जो अनाज होता है वो गोदाम में रखा जाता है, मतलब गोदाम अनाज रखने की जगह है। उसी तरह से घड़ी दोस्तों किस में रखा जाता है, वो रखा जाता है बंडल में रखा जाता है, ठीक है। इकट्ठा करके तो अनाज भी रखा जाता है, इकट्ठा नहीं होगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिस तरह से अनाज गोदाम में, तो जो घड़ी, घड़ी सॉरी ये घड़ी नहीं, यहाँ पे छड़ी होगा दोस्तों, ये एक्चुअल में ये स्पेलिंग मिस्टेक हो गया है। तो ये आपका छड़ी है ना, तो यहाँ पे बंडल हो जाएगा, लिखने में थोड़ा सा मिस कॉन्सेप्ट हो गया है। तो चलिए अगला देख लेते हैं। अगला यहाँ पे है कि हानि है, संवेदना है, उपलब्धि है, ठीक। तो यहाँ पे होगा क्या, हानि होने पे क्या होता है, संवेदना, संवेदना मतलब क्या होता है, सहानुभूति होता है, मन का एक अनुभव है, आपने सुना होगा संवेदनशीलता, सिंपैथी, ये सब सिंपैथी वगैरह संवेदना का आता है। तो किसी की अगर हानि होती है तो हम संवेदना महसूस करते हैं, यार कैसे हो गया, मतलब हम तो एक्सपेक्ट भी नहीं किए थे इस तरह से होगा। तो एक संवेदना आप जाहिर करते हैं किसी के प्रति। उसी तरह से जब उपलब्धि होता है तो क्या करते हैं आप, हम्म, उसको बधाई देते हैं। उपलब्धि किसी को होता है तो हम बधाई देते हैं, मतलब जाहिर करते हैं अपनी बधाई दे करके। जिस तरह से हानि होने पे संवेदना जाहिर किया जाता है, तो उपलब्धि होने पे बधाई दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। और चलिए तो अभी के लिए बस इतना ही रखते हैं, और आपको अच्छा लगे वीडियो तो आप लाइक जरूर कर दीजिएगा। और जाते जाते आपसे एक सवाल पूछते हैं दोस्तों, इसका जवाब जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। सवाल यह है कि दक्षिणी सूडान की राजधानी क्या है? अगर आपको आ रहा होगा तब जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में इसका जवाब, दक्षिणी सूडान की राजधानी। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ।